दोस्तों ये दिखिए सुन्दर सा यहां का नजारा हमारे ग्राम गाउं का ये बहुत ही सुन्दर अभी स्नाइकाल का समय चल रहा है ये दिखिए सामने हिमाला है और ये हमारी बहुत ही सुन्दर प्यारा सुन्दर द्रिश्य है आप लोगों को मैं ऐसे सक्षस से मिलाने जा उनको मिलाऊंगा और तो दोस्तों मैं आज आपको मिलाने जा रहा हूँ ऐसे सक्सित से जो की हमारे चमुली गडवाल और यह है हमारा सुन्दर सा गाउन लुल्टी गाउन और यहां का सुन्दर दिरिश्या यह देखे और जिस सक्सित मैं आपसे मिलाने जा रहा हूँ वो मेरी ही चाची है और यह बर्सों से आप लोगों को जिसके भी कोई आँख में कच्रा फंस गया या कुछ चुब गया तो ना आँख ऐसी चीज है नेतर ऐसी चीज है कि जो की बहुत ही नाजुक चीज है तो यह हमारी चाची का एक सुन्दर सा घर बहुत प्यारा घर यह है उनके यह सिलबटा सामेद दिख रहोगा और यह घर का बहुत ही सुन्दर के लोकेशन और यह देखें क्या यह क्या है मेरी ही चाची है आज थोड़ी देर में अब हां मेरी चाची तो इनके बाराई में बताउंगा आप लोग बने रहे हैं और वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा दोस्तों यह है मेरी चाची मेरी अपनी अदर पुराल मैं आसे उसने उसको बिलकुल निकाल कितना पुराना गहां झाल देते हैं तो आप लोग आएगा अगर अगर किसी तो मेरे चाची के पाओ आएगा तो हमारा एड़ास है घिराम लोल्टी पोस्ट पिश्टूंगे सार चम्मोली गड़वाल थराली हमारा बिलोग परता है तो यह हमारी चाची है जाज तो कनेकंट हुए तो अच्छा और क्या क्या करें तो तो यह हमारी काकी कह रही है कि बहुत लोग डॉक्टर के पाथ जगा जाके परसान हो गेते फिर यहां आए तो देखो उनका बिलकुल इलाज मेरे चाची ने बहुत ही सहलिके से और तरीके से किया है तो यह हमारी चाची तो आप लोगों को कभी भी किसी को भी कोई प्रोलम होगी मेरे दोस्तों को कहीं भी कहीं भी चाए ओ भार हो कहीं भी हो तो आप जरोड मेरे को फॉन कीजेगा मेरा नंबर है नौड कीजेगा मेरा नंबर 9811-761744 एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूं 9811-761744 तो हमारी चाची है तो बहुत ही कोई आपके आँखों में आँखों की कोई भी दिकत है मतलब कि आपके आँखों में कोई भी अगर कच्छरा फसा है या कोई भी कांटा फसा है पथर फसा है कोई भी तो हमारी चाची बिना उसके कोई नी आप बिल्कुल अभी कहें ति मेरे चाची की बिल्कुल उससे पिन से निकालती है और एक चिम्टी होती उससे उनको तरीका है सहलीका है सहलीका से निकालती है तो बहुत ही इनक अच्छा तो यह पहले से निकालते हैं जब एठाव उनीस साल के थे बल और हमने तो चाची को ऐसे ही दिखा हमेशा आज भी ऐसे ही है तब भी ऐसे ही दिखा था मैंने मैं तो जब आप तो मैं भी बुड़ा हो गया तो तो तब इनोंने इसी डंग से काम करते थे और आज भी कि बहुत दूर दूर से लोग आते हैं इनके पास और यह हमारे गिरामसभा की बहुत बड़ी बेद है आखो का इस पेसल लिष्ट बोसकते आप क्योंकि आख एक ऐसी चीज है नाजुक चीज है तो उसका जिस भाई को जिस बहन को जिस माता को अगर कोई यह दिखत है तो जरूल मैंने आपका अपना नमबर दे रखा है तो कॉंटरक्ट कीजिए मेरे से धन्याबाद दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में नमस्कार हर हर महादेव खुश रहो